नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका investment fundaz में। दोस्तों आरबीएम इंफ्राकॉन लिमिटेड का आईपीओ आने वाला है, तो आज हम इस आईपीओ का फुल रिव्यू करने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे कंपनी क्या करती है, सेकंड कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे और उसके ऊपर कितना कर्जा है वो चेक करेंगे, थर्ड पीयर कंपैरिजन और वैल्यूएशन देखेंगे। तो वैल्यूएशन में हम लोग बेसिकली ये चेक करने वाले कि जिस प्राइस पे कंपनी आईपीओ ला रही है क्या वो ओवर वैल्यूड है या फिर अंडर वैल्यूड है। फोर्थ आईपीओ की डिटेल्स चेक करेंगे और लास्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए। तो आप शुरुआत से लेकर अंत तक इस वीडियो पे बने रहना। दोस्तों कंपनी की बात करूं तो कंपनी इंजीनियरिंग और मेंटेनेंस रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करती है ऑयल एंड गैस रिफाइनरीज को। इसके अलावा पावर प्लांट्स है, petrochemical, chemical sector, cement industry, उसके अलावा शुगर एंड पेपर प्लांट को जो है ये सभी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। और कंपनी को जो है 25 ईयर्स से भी ज़्यादा का अनुभव है इस सेक्टर के अंदर। और मेन दोस्तों बेसिकली कंपनी का एक एडवांटेज ये है कि कंपनी काफ़ी सारी सेक्टर्स को जो है अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करी है। ऐसा नहीं कि कंपनी सिर्फ एक ही सेक्टर को प्रोवाइड करी है, यहाँ पे काफ़ी सारे सेक्टर्स है जहाँ पे जो है कंपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। और दूसरा एक पॉजिटिव चीज ये देखने को मिल रहा है कि इनका जो है अभी 121 करोड़ का ऑर्डर बुक है इनके पास और इन्होंने 200 करोड़ का और जो ऑर्डर है वो रिसीव किया हुआ है। तो दोस्तों आगे जाके जो है कंपनी का जो है रेवेन्यू उस हिसाब से आगे जाके इंक्रीज होने वाला है फॉर श्योर, क्योंकि इनके पास अच्छा खासा एक order book already on hand है। और अगर मैं कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करूं तो टोटल रेवेन्यू मार्च 2020 में अराउंड 35 करोड़ का था, ये मार्च 2022 में बढ़ के अराउंड 48 करोड़ का हो गया। वहीं अगर मैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करूं तो कंपनी को पहले नुकसान हुआ था अराउंड 12 लाख के आसपास का नुकसान था मार्च 2020 में। अभी ये जो है बाईस के अंदर जो है कंपनी का एक करोड़ नब्बे लाख का जो है प्रॉफिट जनरेट हुआ। तो यहाँ पे लगातार कंपनी प्रॉफिट जनरेट करी है और कंपनी का रेवेन्यू भी लगातार इंक्रीज हो रहा है। वहीं कंपनी की अगर मैं बोरिंग्स की बात करूं तो अराउंड दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे 6 करोड़ के आसपास की बोरिंग थी मार्च 2020 में। अभी जून में भी जो है उसके आसपास ही है साढ़े छह करोड़ के आसपास। हालांकि मार्च 2022 में बोरिंग्स जो है साढ़े आठ करोड़ हो गई थी, लेकिन अभी इन्होंने डिक्रीज किया हुआ है, तो ये एक पॉजिटिव चीज है। वहीं इनका अगर मैं नेटवर्थ की बात करूं तो सात करोड़ के आसपास का नेटवर्थ है, मतलब कि बोरोइंग्स जो है नेटवर्थ से कम है, तो ये अगेन एक पॉजिटिव चीज है कंपनी के लिए। अभी वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से बात करें तो ईपीएस जो कंपनी का है एज ऑन मार्च 2022 वो अराउंड 3.12 का है और यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो जो निकल के आ रहा है वो 11.53 का निकल के आ रहा है और 36 रुपीस के प्राइस पे जो है कंपनी अपना आईपीओ लाने वाली है। और अगर मैं बुक वैल्यू पर शेयर की बात करूं तो 10.69 नाइन रुपीज का बुक वैल्यू जो है और उसके सामने थर्टी सिक्स का मतलब अराउंड थ्री टाइम्स जो है प्राइस टू बुक वैल्यू हो जाएगा। तो यहाँ पे कंपनी के अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूँ तो ओके ओके ये यहाँ पे वैल्यूएशन देखने देखने को मिल रहा है, <clears throat> न कि ये अंडर वैल्यूड है न कि ये ओवर वैल्यूड है, पर ओके ओके जो है कंपनी का वैल्यूएशन है। और दूसरा ये कि दोस्तों हम लोग जो है इसका पीयर कंपैरिजन नहीं कर सकते because as per company जो है इनका कोई पीयर ग्रुप नहीं है, तो उस हिसाब से जो है वैल्यूएशन जो है उस पीयर के साथ नहीं कर सकते। लेकिन हम लोग इतना अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पे जो कंपनी का वैल्यूएशन है that is on the fair value. Objects of the issue की बात करें तो पहला जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा to meet working capital requirement, second जो है जनरल कॉर्पोरेट पर्पस और थर्ड जो है to meet public issue expenses. तो ये तीन ऑब्जेक्ट रहेंगे कंपनी के। अभी आईपीओ डेट की बात करें तो <clears throat> 23 दिसंबर को ये आईपीओ आने वाला है और 27 दिसंबर को आईपीओ क्लोज हो जाएगा। Face value ten rupees per share रहेगा और प्राइस जो रहेगा वो थर्टी सिक्स रुपीज पर शेयर रहेगा। इसमें जो मिनिमम लॉट रहेगा आपको अप्लाई करने के लिए मिनिमम आपको थ्री थाउजेंड शेयर्स के लिए अप्लाई करना रहेगा और इश्यू साइज जो है अराउंड साढ़े आठ करोड़ का है और पूरा का पूरा जो है फ्रेश इश्यू रहने वाला है। इश्यू टाइप जो है फिक्स प्राइस इश्यू है और लिस्टिंग जो इसका रहेगा वो एनएसई एसएमई पे रहने वाला है। एचएनआई कैटेगरी में 50% ऑफ द शेयर्स अलोकेट किए जाएंगे और रिटेल कैटेगरी में 50% ऑफ द शेयर्स अलोकेट किए जाएंगे। कंपनी के प्रमोटर्स है मिस्टर जय बजरंग मानी। अभी अलॉटमेंट की बात करूं तो 30 दिसंबर को ये आईपीओ अलॉट होने वाला है और 2 जनवरी को जो है आपको रिफंड आ जाएगा इनकेस अगर आपको आईपीओ अलॉट नहीं हो रहा है। और इनकेस अगर आपको आईपीओ अलॉट हो रहा है तो आपके डीमेट अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे 3 जनवरी तक। और लिस्टिंग डेट जो आईपीओ का रहने वाला है वो 4 जनवरी 2023 का रहने वाला है। इसमें जो रिटेल कैटेगरी में मिनिमम शेयर्स जैसे मैंने आपको बताया कि 3000 शेयर्स है और मिनिमम जो आपको अमाउंट चाहिए होगा वो एक लाख आठ हजार रुपये चाहिए होगा। और एच एन आई कैटेगरी के लिए मिनिमम 6000 शेयर्स है और मिनिमम जो अमाउंट है वो दो लाख सोलह हजार रुपये चाहिए होगा। प्रमोटर होल्डिंग की बात करूं तो आईपीओ आने से पहले hundred percentage of the promoters holding थी और आईपीओ आने के बाद जो प्रमोटर्स की होल्डिंग होने वाली यहाँ पे मेंशन नहीं किया, लेकिन अगर आप इनका रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस पढ़ेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि इनका जो आईपीओ आने के बाद का जो होल्डिंग है वो अराउंड 72% के आसपास का रहने वाला है। तो भी एक मेजोरिटी ऑफ द स्टेक जो है प्रमोटर्स के पास रहने वाला है, तो दैट इज गुड बिकॉज जितना ज्यादा स्टेक प्रमोटर के पास रहेगा उतना ही जो है कंपनी अच्छे तरीके से आगे ग्रो कर सकती है और प्लस जो है उसमें प्रमोटर्स का जो है कंट्रोल जो है हमेशा ऑपरेशंस के ऊपर रहेगा।
अभी दोस्तों अब इसमें जो है बात कर लेते हैं कि क्या हमें इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो पहली चीज दोस्तों अगर आप देखोगे तो कंपनी को अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, 25 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है। हालांकि कंपनी को 2020 और 21 के अंदर लॉस था, कंपनी लॉस में थी, लेकिन उसके बाद उसके बाद जो है कंपनी ने अच्छा खासा ग्रो किया हुआ है। सेकेंडली कंपनी का <clears throat> जैसे मैंने आपको बताया कि ऑलरेडी 121 करोड़ का ऑर्डर बुक ऑन हैंड है और 200 करोड़ का और एक ऑर्डर मिला है, तो आगे जाके जो है इनका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, प्लस उस हिसाब से जो है उनका अच्छे तरीके आगे जो है रेवेन्यू भी इंक्रीज होने वाला है। सेकेंडली अगर आप यहाँ पे इंडस्ट्रीज देखोगे तो इतनी सारी इंडस्ट्रीज को कंपनी सर्व कर रही है, तो ये काफ़ी एक पॉजिटिव चीज़ हो जाती है। वैल्यूएशन भी हमने देखा कि इनका जो है वैल्यूएशन अराउंड जो है एक फेयर वैल्यू पे ही जो है कंपनी आईपीओ ला रही है। तो ओवरऑल जो है एक ये आईपीओ पॉजिटिव भी है, प्लस थोड़ा रिस्की भी है। रिस्की इसलिए क्योंकि कंपनी जो है पहले लॉस में थी, तो अगर ये वैल्यूएशन जो है थोड़ा और चीप रखते तो इसमें जो है फॉर श्योर हम अप्लाई करने का सोच सकते हैं। लेकिन अभी भी जो है दोस्तों हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं फॉर श्योर, लेकिन तभी हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं जब हम एक रिस्क लेना चाहते हैं। अगर हम रिस्की अगर आप रिस्की कैटेगरी वाले इन्वेस्टर्स में आते हो तो फॉर श्योर जो है इसमें जो है आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि कंपनी के पॉजिटिव्स बहुत सारे हैं, नेगेटिव एक आध नेगेटिव है लेकिन पॉजिटिव बहुत सारे, तो फॉर श्योर जो है इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। और अप्लाई दोस्तों जो है आप अपना रिसर्च करना, एनालिसिस करना, उसके बाद ही जो है आप डिसाइड करना कि आपको इसमें अप्लाई करना है या नहीं, क्योंकि ये जो है मैंने अपना व्यू पॉइंट बताया, लेकिन आपका व्यू पॉइंट तभी बनेगा जब आप खुद से भी एक बार जो है एनालिसिस करोगे। तो आशा करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।